हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. आपका अगला सवाल बहुत ही स्पेसिफिक क्वेश्चन है, अगर आप ध्यान दें। Considering the geography of India, dedicated freight corridors ज़्यादा वायबल हैं than having inland waterways. Do you agree? Justify answer. अब इस क्वेश्चन में गलती होने के चांसेस है। क्यों? आप शायद इस क्वेश्चन को बहुत डायरेक्टली अटेम्प्ट कर दें कि वाई इज इट कि Indland Waterways बहुत ज़्यादा वायबल नहीं है और वाई इज इट कि डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर्स वायबल है। गलती क्या करते हैं, question categorically says considering the geography of India, right? So basically you will have to first of all talk about कि कहाँ कौन-कौन से रीजन्स में क्यों Indland Waterways की, uh, वायबिलिटी नहीं है और क्यों डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर्स की वायबिलिटी है। Only once you are done with the geographical part of it about the terrain and what not, फिर आप जेनेरिक रीजन्स की बात कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम इन जनरल देखें तो आप देखोगे कॉस्ट, स्पीड, रिलायबिलिटी, ये कुछ हमेशा ही कंसर्न्स रहते हैं जब भी आप मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, चाहे रेल हो, रोड हो, Indland Waterways हो। और देखा गया है कि रेल और रोड ही मेजॉरिटी कार्गो को जो है लेकर जाता है, लेकिन इवेंचुअली देखा गया कि 2016 से नेशनल वाटरवेज एक्ट की भी बात हुई और उस पर काम करना भी शुरू हुआ। लेकिन despite all these efforts inland waterways बहुत ही कम पार्ट पे यूज होते हैं। तो सबसे पहला कंसर्न जो है, आप ज्योग्राफिकल कंसर्न की बात करोगे। ज्योग्राफिकल कंसर्न में देखो, अगर आप Indland Waterways की बात कर रहे हो, उसका मतलब है कि वाटर अवेलेबिलिटी, रिवर्स की अवेलेबिलिटी या इंटरलिंकेजेस ऑफ रिवर्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज ऑब्वियसली हर जगह पानी अवेलेबल नहीं है। तो देखते हैं नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में क्या प्रॉब्लम है। देखो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को आप समझो, so let's say this is your north eastern region, ये आपकी ब्रह्मपुत्रा रिवर है। सो दिक्कत कहाँ है, दो तरह की प्रॉब्लम्स हैं यहाँ। पहला प्रॉब्लम क्या है कि ब्रह्मपुत्रा आ रही है तिब्बत से, राइट? तो बहुत ज़्यादा, अ, सेडिमेंट सिल्टेशंस होती हैं, क्योंकि तिब्बत में ऐसा कुछ, अ, प्लांटेशन या ग्रीनरी वाला, अ, जो है जोन नहीं है, right? Now what happens is because sediments बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, इसके साथ एक प्रॉब्लम क्या जुड़ जाती है कि तिब्बत वाले रीजन में जो है एलिवेशन बहुत ज़्यादा है और यहाँ नीचे तक आते आते प्लेन रीजन बन जाता है। एलिवेशन बहुत ज़्यादा क्यों है, ध्यान देना, ये सारा आपका हिमालयन रीजन है, हिमालयाज है, यंग फोल्ड माउंटेन्स, तो इनकी एलिवेशन बहुत ज़्यादा है, ऊंचाई बहुत ज़्यादा है दैन जब तक आप बिल्कुल ही ईस्टर्न हिमालयाज को क्रॉस करके प्लेन्स में नहीं आ जाते। अब होता क्या है, ये सेडिमेंट लेडन वाटर पहले तो पहाड़ों से बहुत फास्ट आ रहा है, जैसे ही प्लेन्स पे पहुंचता है, अब आगे ढलान है नहीं, अब प्लेन आगे तो वहीं पे इकट्ठा हो जाता है। अब इतने इकट्ठे हुए पानी पे एक तो ब्रह्मपुत्रा का भी पानी आ रहा है, प्लस यहाँ से बहुत सारे रिवर्स भी जुड़ती हैं इनसे।
अब इन रिवर्स के पास पानी कहाँ से आ रहा है? अगेन हिमालयाज से। हिमालयाज है ग्लेशियर्स, तो होगा क्या, ग्लेशियर्स जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज की वजह से मेल्ट करेंगे, इस सेडिमेंट लेडन वाटर में बहुत ज़्यादा ग्लेशियर्स का भी जो भरे हुए हैं पानी आ जाएगा और इस सेडिमेंट्स इधर उधर टर्न हो जाते हैं, अपने हिसाब से अपना रास्ता बना लेते हैं पानी में और बहुत ज़्यादा फ्लड्स आ जाते हैं। ऐसी कंडीशन में इतनी सेडिमेंटेशन, इतने एक्स्ट्रा वाटर की वजह से देखा जाता है यहाँ पे कॉन्स्टेंटली फ्लड्स आते हैं। तो इमेजिन ऐसा रीजन जहाँ इतना फ्लड्स का प्रॉब्लम है, सेडिमेंटेशन का प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा ग्लेशियर ओरिएंटेड, बहुत ज़्यादा पानी का प्रॉब्लम है, यहाँ पे जब हम इनलैंड वाटरवे की बात करेंगे तो बहुत ही केयरफुल होना ज़रूरी है, राइट। और बहुत ही ज़्यादा रिसोर्सेज भी लगेंगे इन इनलैंड वाटरवेज को सिक्योर भी करने में। तो ज्योग्राफिकली बहुत ज़्यादा मुश्किल है यहाँ पे ऐसे रिवर्स की शुरुआत करना। Now let's talk about the northern regions, ठीक है। नॉर्दर्न रीजन्स में आप देखोगे डेफिनेटली रिवर सिस्टम बहुत अच्छा है, गंगा रिवर सिस्टम की आप बात कर सकते हैं। यहाँ पे भी दो प्रॉब्लम्स हैं। पहला प्रॉब्लम क्या है? क्लाइमेट चेंज। ग्लेशियर्स से पानी आ रहा है, जितना ज़्यादा ग्लेशियर्स से पानी आएगा उतना ही ज़्यादा ये वाटरवेज जो है, अगर रिवर इंटरलिंक भी कर दी गई, भर भी दिए गए, तो भी फ्लड्स आने की पॉसिबिलिटी है। बट अगर फ्लड्स की हम बात ना करें, ग्लोबल वार्मिंग की बात ना करें, तो यहाँ पे रिवर्स का मिनिमम लेवल रिक्वायर्ड सब जगह नहीं है। तो ये एक स्पेसिफिक रीजन है जहाँ पे ऐसा प्रॉब्लम देखा जाता है, राइट। अब आपने नॉर्थ ईस्टर्न रीजन देख लिया, नॉर्दर्न रीजन देख लिया, वेस्टर्न रीजन की बात करते हैं, राइट। अब आप देखोगे कि Rajasthan, Gujarat, right, already arid semi arid regions हैं, राइट। राजस्थान को तो इरिगेशन के लिए इंदिरा गांधी कनाल बनानी पड़ी है, तो वहां पे अगर हमें इनलैंड वाटरवेज लेकर आने हैं तो बहुत ज़्यादा वायबिलिटी नहीं है, बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज होंगे और इतना ज़्यादा शायद आउटपुट नहीं आएगा। सिमिलरली अदर रीजन्स भी हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप और एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, even if you don't have it in the answer, आप बात कर लीजिए डेक्कन प्लेटू की, राइट। कितना ऑलरेडी uh, बहुत स्पेसिफिक रीजन्स पे आप देखोगे वहाँ पे रिवर सिस्टम्स हैं, तो उनकी इंटरकनेक्शंस करना, इंटरलिंकेजेस करना again is a very big problem, right. हाँ, कोस्टल रीजन्स में कहीं कहीं मे बी पॉसिबिलिटी है, बट अगेन फ्लडिंग होने की वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ रहती है। आप देखते हो चेन्नई में, केरला में हमेशा ही हर साल फ्लड्स की प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे ऑल्दो बहुत छोटे छोटे जगहों पे इनलैंड वाटरवेज बने हैं, बट बहुत ही ज़्यादा वायबल नहीं है। इसीलिए इंडिया की geography के हिसाब से इनलैंड वाटरवे से बेटर ऑप्शन हमेशा ही फ्रीट कॉरिडोर्स रहते हैं। लेकिन geography ही इकलौता रीजन नहीं है, और भी बहुत सारे रीजंस हैं। For example travel time rail या रोड से ऑब्वियसली फास्टर है than Indland waterways, right. Proximity to destinations का भी प्रॉब्लम है। क्यों? क्योंकि रेलवे नेटवर्क जो है ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बने हुए हैं, बट इनलैंड वाटरवेज के नेटवर्क्स इतने ज़्यादा नहीं है, राइट। ऑल्सो रिलायबिलिटी का भी बहुत प्रॉब्लम है कि आप सामान भेज रहे हैं, कार्गो की जो सेफ गार्डिंग का प्रॉब्लम है, उसको रेलवेज़ में जो है काफ़ी ज़्यादा टेक्नोलॉजी यूज़ करके, बेटर इक्विपमेंट्स को यूज़ करके आगे बढ़ाया गया है, रिलेटिवली रिलायबल बनाया गया है, सेफ्टी प्रोन बनाया गया है। लेकिन अभी जो ये इंफ्रा का काम है या जो रिलायबिलिटी का काम है ये Indland Waterways में नहीं है। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, जैसे कि मैंने कहा, एड इनएडिक्वेट इंफ्रा, राइट, आपको नहीं पता कि बहुत ज़्यादा शिपिंग वेसल्स में आ, किस तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ड्रेजिंग की प्रॉब्लम है, इक्विपमेंट्स बहुत ज़्यादा नहीं है, बिकॉज आप देखोगे जब आप पढ़ाई भी करते हो आप जो है सिक्स वाटरवेज ही पढ़ते हो, लेकिन नेशनल हाईवेज कितने ज़्यादा हैं, जो फीडर रोड्स हैं कितने ज़्यादा हैं, सो बहुत ज़्यादा इंफ्रा की भी प्रॉब्लम्स है, प्लस वाटर फ्लो का भी प्रॉब्लम है। कुछ ऐसे रिवर्स आप देखोगे जो बहुत स्पेसिफिक सीजन्स में भरती हैं, कुछ सीजनल रिवर्स हैं, कुछ ऐसी रिवर्स हैं हो सकता है ओवरफ्लो कर जाए मानसून के टाइम पे, तो और कॉन्स्टेंटली रिवर्स की ड्रेजिंग डीसिल्टिंग करना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वजह से आप देखोगे कि बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी Indland Waterways की नहीं है। Also a lot of important rivers, dams हैं वहाँ पे जो फार्मिंग के लिए यूज़ किए जाते हैं, पानी इरिगेशन के लिए, तो इसके साथ Indland Waterways को कनेक्ट करने के लिए कितनी रिवर इंटरलिंकिंग की बात होगी, किस तरह से इन्हें मैनेज किया जाएगा, again that's a problem, right. Also cargo interchange is a very important parameter. आप इसको ऐसे देखिए कि रेलवेज़ के लिए स्टेशंस हैं जहाँ पे लोडिंग अनलोडिंग होती है, लेकिन ऐसा कुछ अभी Indland Waterways के लिए बहुत बड़ा सिनारियो नहीं है, बहुत बड़ा इंफ्रा नहीं है, तो डिले आपकी डिलीवरी में बहुत ज़्यादा हो जाता है। So at the present situation Indland Waterways पे काम किया जाए, as a supplementary mode of transportation बनाया जाए जब तक सारे बॉटलनेक्स ख़त्म नहीं हो जाते, लेकिन इसको प्राइमरी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं बनाया जा सकता। रादर कब इस पे बात हो सकती है, जब Indland Waterways बहुत ज़्यादा वायबल होंगे, जब टेक्नोलॉजी उतनी आगे बढ़ी होगी, कमर्शलाइजेशन इसकी ज़्यादा होगी, रिवर इंटरलिंकिंग, इससे एसोसिएटेड प्रोजेक्ट्स, इससे एसोसिएटेड लेजिस्लेशंस को और इम्पीटेंस दिया जाएगा, और तब तक जो है द ओनली थिंग बीइंग, जब तक ये सारे के सारे प्रोसेस पे काम नहीं होता, डेडिकेट फ्रीट कॉरिडोर्स ही ज़्यादा वायबल ऑप्शंस हैं दैन योर Indland Waterways. ठीक है जी। So this was the entire thing. बस इसमें आपने एक गलती नहीं करनी, आपने एक जेनरिक आंसर नहीं लिखना, आपने geography से स्पेसिफिक चीज़ पर भी आंसर लिखना है। ठीक है जी। So I hope you learn something new today. Usually जब हम Indland Waterways की बात करते हैं हम geography का कंपोनेंट वहाँ भूल जाते हैं, हम हमेशा इंफ्रा की बात करते हैं, रिवर इंटरलिंकिंग की बात करते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन था कि मैंने इस क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा फोकस किया है। ठीक है जी। आई होप इससे आपको थोड़ी सी और geography की क्लैरिटी मिली होगी, मे बी आप और क्वेश्चंस में भी इस पैरामीटर को यूज कर सकें। ठीक है जी। So I hope you learn something new today. All the best, bye bye.